दोस्तों, आप लोन लेना चाहते हैं या क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं तो इसमें आप लोगों को मालूम ही होगा कि आपका क्रेडिट स्कोर, आपका cibil score कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपका क्रेडिट स्कोर बढ़िया रहता है तो बैंक के ओर से या एनबीएफसी कंपनी की तरफ से जल्दी आप लोगों को लोन मिल जाता है या क्रेडिट कार्ड भी जल्दी मिल जाता है, और जितना अच्छा क्रेडिट स्कोर होता है उतना अच्छा लिमिट आपको दे दी जाती है। आपको बता दूं कि आप बिल्कुल फ्री में अपना क्रेडिट स्कोर के साथ साथ आप अपना क्रेडिट हिस्ट्री सब कुछ चेक कर सकेंगे, क्योंकि phonepe एप्लीकेशन जो यूपीआई वाला है इसमें ये फीचर लॉन्च कर दिया गया है, जिसमें आप बिल्कुल फ्री में आप अपना क्रेडिट स्कोर, cibil score को चेक कर सकेंगे। आप कई सारे पोर्टल पर जाओगे तो इसके लिए आपको अलग से चार्जेस पे करना होता है, लेकिन phonepe एप्लीकेशन में बिल्कुल फ्री में आप चेक कर सकेंगे। और सिर्फ phonepe एप्लीकेशन ही नहीं, बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा जिसमें आप फ्री में अपने क्रेडिट स्कोर और cibil score को चेक कर सकेंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा, करके दिखाऊंगा कि किस तरह से आप अपने क्रेडिट स्कोर को phonepe एप्लीकेशन से चेक कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। आपको पहले ही बता दूं कि आप खुद से जो credit score, cibil score check करते हैं, इसमें कोई भी इंपैक्ट आपके क्रेडिट हिस्ट्री या क्रेडिट स्कोर पर नहीं पड़ता है। एक होता है ना कि बार बार चेक करता हूं तो मेरा सिबिल डाउन हो जाएगा, मेरा क्रेडिट स्कोर जो है डाउन हो जाएगा, ये नहीं पड़ता है जब आप खुद से करते हो, क्योंकि वो सॉफ्ट इंक्वायरी होता है। लेकिन वही आप क्रेडिट कार्ड के लिए या लोन के लिए किसी बैंक के पास आवेदन देती हो और वो जब चेक करता है आपका क्रेडिट हिस्ट्री या क्रेडिट स्कोर चेक करता है तो वो हार्ड इंक्वायरी में आता है और उस पर थोड़ा बहुत इंपैक्ट उससे आपके क्रेडिट स्कोर पर देखने को मिलता है। तो आइए मैं आपको बताता हूं phonepe एप्लीकेशन में किस तरह से आप चेक कर सकेंगे। पहले जो लॉन्च किया गया था वो phonepe के बिजनेस एप्लीकेशन में, लेकिन ये वाला जो लॉन्च किया गया है वो phonepe के यूपीआई एप्लीकेशन में। सबसे पहले आप phonepe एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना। अपडेट करने के बाद इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे, इसमें अकाउंट लॉगिन होगा तो यहाँ पर होम पेज पर ही नीचे में क्रेडिट का ऑप्शन आएगा। क्रेडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपको सबसे ऊपर में क्रेडिट स्कोर फॉर फ्री आपको दिखाएगा, जहां पर आप तुरंत के तुरंत चेक कर सकेंगे चेक नाउ पर क्लिक करके। यहां पर चेक नाउ पर क्लिक करता हूं। चेक नाउ पर क्लिक करने के बाद आप देख पाएंगे कि हम अपना क्रेडिट स्कोर को बिल्कुल फ्री में चेक कर सकेंगे। आप अपने क्रेडिट स्कोर को रेगुलर चेक करते रहिएगा, इससे आपको मालूम चल पाएगा कि आपका जो क्रेडिट स्कोर है वो घट रहा है या फिर बढ़ रहा है। अगर घटा हुआ नजर आए तो बढ़ाने का पूरा प्रयत्न कीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि पर्सनलाइज लोन ऑफर वगैरह आपको मिलते रहेंगे। यहाँ पर चेक क्रेडिट स्कोर पर क्लिक करता हूँ, आप देखेंगे यहाँ पर अनुमति मांगा जा रहा, मैं इसे अलाउ कर देता हूँ। अलाउ करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा मैं वेट करता हूँ, जो मेरा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसी से ये फाइंड कर लिया है। और आप यहाँ पर देखेंगे 869 है, यहाँ पर एक्सेलेंट जो क्रेडिट स्कोर है वो बता दी गई है। यहाँ पर बताया गया कि 100% मैंने टाइम से पेमेंट किया है इसके बाद क्रेडिट यूटिलाइजेशन भी यहाँ पर एक्सेलेंट है। उसके बाद क्रेडिट एज में एक्सेलेंट है, छः ईयर नौ महीना बताया गया, ठीक है। और क्रेडिट मिक्स लो इम्पैक्ट बताया गया, क्रेडिट इंक्वायरी लो इम्पैक्ट यानी इंक्वायरी में एक ही है। ये जो बता रहा है ना वो आपका एक्सपीरियन बता रहा है। आपको बता दूं कि कई प्रकार के होती हैं, जिसमें आपका सिविल होता है, एक्सपीरियन होता है। तो बहुत सारे बैंक जो है एक्सपीरियन को फॉलो करते हैं और बहुत सारे बैंक सिविल को फॉलो करते हैं। तो एक्सपीरियन ये स्कोर बताया जा रहा है, जिसमें आप देखेंगे 869 है जो कि एक्सेलेंट है और यहाँ पर ऑन दिसंबर 2023 की अपडेट है। आप देखेंगे क्रेडिट स्कोर में जो कि यहाँ पर एवरेज और गुड फेयर एवरेज ऐसे करके बताया जा रहा है, जिसमें आप एक्सेलेंट होते हैं अगर 780 से ऊपर होता है। उसके बाद गुड होते हैं सात सौ इक्यावन से 780 तक, फेयर होते हैं 721 से 750 तक, वही एवरेज होता है 681 से 720 तक। यहाँ तक एवरेज तक जो है आपको मिल सकता है लोन या क्रेडिट कार्ड वगैरह, लेकिन कम लिमिट के साथ। और बिलो एवरेज 681, जिसमें काफ़ी मुश्किल हो जाता है आपको लोन वगैरह लेना, ठीक है। यहाँ पर यह रेंज बता दिया गया है 300 से लेकर 900 तक की आपका स्कोर रेंज होता है। अब रहा गया बात तो थोड़ा सा हिस्ट्री चेक करने का, वो भी आप चेक कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे ऑन टाइम पेमेंट में, यहाँ पर आप देखेंगे कि कितने आपका पेमेंट यहाँ पर अपडेटेड है, डिले एक भी नहीं हुआ है जो कि आप देख पाएंगे। और एक्टिव अकाउंट भी आप देख पाएंगे कि कौन कौन से अकाउंट एक्टिव है, कौन कौन से अकाउंट क्लोज हुए हैं, यहाँ पर वो भी आप चेक कर सकेंगे, ठीक है। अगर कोई दिक्कत होता है तो रिपोर्ट भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसी प्रकार से बैक आती है, यूटिलाइजेशन भी यहाँ से आप चेक कर सकते हैं, जिसमें क्रेडिट कार्ड वगैरह शो होता है। अगर कोई दिक्कत होता है तो आप यहाँ से रिपोर्ट भी दर्ज कर सकती हैं। आपका टोटल क्रेडिट लिमिट जो सारे मिलाकर है वो कितने होते हैं ये दिखा दिया जाता है, और कितना यूटिलाइज कर रहे हैं, कितने परसेंट आपने यूटिलाइज किया है वो भी यहाँ पर दिखा दिया जाता है। तो इस तरह से आप यहाँ पर इनका जो हिस्ट्री है, रिपोर्ट है, वो भी आप देख सकेंगे। और एज के बारे में बात करें तो क्रेडिट एज भी आप देख पाएंगे कि कौन से अकाउंट कितना पुराना है और कितना दिन हो गया है। तो इस तरह से आप चेक कर सकेंगे बहुत ही आसानी से। आप धीरे धीरे करके ये सब चीज़ कर लीजिए और जितना बार भी चेक करेंगे उससे आपके क्रेडिट हिस्ट्री पर कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये सॉफ्ट इंक्वायरी होता है। लेकिन वही बैंक या फिर कोई एनबीएफसी कंपनी अगर चेक करती है तो वो हार्ड इंक्वायरी में आ जाता है और जिससे दिक्कत थोड़ा बहुत हो जाता है, इंपैक्ट पड़ता है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए कि आपका क्रेडिट स्कोर कितना है, जो आपका एक्सपीरियन स्कोर है या cibil score है वो अभी कितना बता रहा है। जरूर मुझे वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा, ताकि ये पता चल सके कि आप लोग अपना जो cibil score है, credit score है, उसे अच्छा खासा मेंटेन करके रख रहे हो या फिर नहीं रख रहे हो। मिलता हूं दोस्तों फिर एक नए वीडियो में। लाइक करते हुए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद, बने रहे हमारे साथ।